Hello guys, welcome back to my YouTube channel Bharat's Biology. I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। इस video ke andar आज हम बात करेंगे GATE exam ke bare mein कि GATE exam होता क्या है, क्या इसके लिए एलिजिबिलिटी होनी चाहिए एंड क्या क्या बेनिफिट्स आप लोगों को मिलने वाले हैं इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के बाद। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले GATE exam के बारे में जानते हैं। GATE exam हमारा हर साल सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा हेल्ड कराया जाता है। GATE exam की फुल फॉर्म होती है graduate aptitude test in engineering. लोग सोच रहे होंगे कि इसके अंदर तो इंजीनियरिंग वर्ड आ गया, ये तो इंजीनियरिंग फील्ड वाले बच्चों के लिए कोई एग्ज़ाम है, बट ऐसा नहीं है। इस एग्ज़ाम के अंदर हमारे lifescience स्ट्रीम के बच्चे भी एलिजिबल होते हैं। तो बात करते हैं आपकी एलिजिबिलिटी के बारे में कि क्या-क्या आपको क्वालिफिकेशन की ज़रूरत है इस एग्ज़ाम को देने के लिए एंड क्या-क्या बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं अगर आप इस एग्ज़ाम को क्लियर करते हैं। अगर आप GATE exam देना चाहते हैं तो उसके लिए आपको अपने ग्रेजुएशन के अंदर आपकी 55% मार्क्स होने चाहिए किसी भी lifescience स्ट्रीम के अंदर। सपोज करिए आपने biochemistry, botany, microbiology, zoology, food technology, biotechnology, इनमें से किसी भी कोर्स से अपना ग्रेजुएशन किया है एंड आपके 55% से ज़्यादा मार्क्स हैं तो आप एलिजिबल हैं इस एग्ज़ाम को देने के लिए। तो इस एग्ज़ाम के सिलेबस के बारे में बात करते हैं और एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में। तो इस एग्ज़ाम के अंदर हमारे 65 क्वेश्चंस होते हैं जो कि 100 मार्क्स का वेटेज रखते हैं एंड आपको 3 घंटे का समय दिया जाता है इस एग्ज़ाम को करने के लिए। तो जो हमारा सेक्शन ए होता है वो होता है जनरल एप्टीट्यूड, जिसके अंदर हमारा मैथ्स, रीजनिंग, यही कॉमन चीज़ें होती हैं जो सभी एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो इसका जो वेटेज होता है वो 15 मार्क्स का होता है। Then जो हमारा सेक्शन बी होता है वो होता है केमिस्ट्री। तो जो केमिस्ट्री है ये 30 मार्क्स का वेटेज रखता है GATE exam के अंदर। अब आपने अगर graduation biotechnology, microbiology, zoology, botany किसी भी स्ट्रीम से किया हो बट केमिस्ट्री कंपलसरी है एग्जाम के अंदर, तो आपको केमिस्ट्री पढ़ना ही होगा। केमिस्ट्री आपका नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ के बेसिस पर आएगा एग्जाम के अंदर एमसीक्यू की फॉर्म में। तो आपको केमिस्ट्री अच्छे से प्रिपेयर करना होगा क्योंकि केमिस्ट्री 25 मार्क्स का वेटेज रख रहा है GATE exam के अंदर। पहला सेक्शन हो गया जनरल एप्टीट्यूड, सेकंड हो गया केमिस्ट्री एंड जो लास्ट सेक्शन होता है उसके अंदर आपको 5 अलग-अलग सब्जेक्ट्स के ऑप्शन मिलते हैं जिनमें से आपको 2 सब्जेक्ट चूज करने होते हैं, chemistry, botany, microbiology, zoology and food technology. इन 5 सब्जेक्ट्स के अंदर से आपको किन्हीं 2 सब्जेक्ट को चूज करना होता है अपने एग्जाम के लिए। तो इन 5 सब्जेक्ट के अंदर से आप जिस 2 सब्जेक्ट के अंदर काफ़ी अच्छे हैं पढ़ाई में, उन 2 सब्जेक्ट को आप चूज कर सकते हैं। Then इनका जो सिलेबस है उसका पीडीएफ मेरे video के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो आप सब्जेक्ट वाइज जाकर सिलेबस चेक कर सकते हैं कि किस सब्जेक्ट के अंदर हमारा क्या-क्या सिलेबस है। तो जो सेक्शन सी है वह 60 मार्क्स का वेटेज रखता है, जिसके अंदर आपको कोई भी 2 सब्जेक्ट चूज करने होते हैं इन 5 के अंदर से।
तो ये तो हो गई एग्ज़ाम के सिलेबस की बात एंड पैटर्न की बात। अब बात करते हैं क्या क्या आपको बेनिफिट्स मिलने वाले हैं अगर आप GATE exam क्वालिफाई कर देते हैं। GATE exam को क्वालिफाई करने के लिए आपको 45 मार्क्स से ज़्यादा मार्क्स लाने होंगे। अगर आपके 40 से 50 मार्क्स के बीच में आते हैं तो आप GATE exam क्वालिफाई कर देते हैं। GATE exam क्वालिफाई करने के बाद आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती है एनआईटीज़ और आईआईटीज़ में एमटेक करने के लिए। एमटेक से अलग अलग कोर्स करने का ऑफर मिलता है, जैसे MTech biotechnology, MTech microbiology, तो अलग अलग कोर्सेज का ऑफर मिलता है एनआईटीज़ और आईआईटीज़ से। एंड पढ़ाई के साथ साथ आपको स्टेपिन भी मिलता है साढ़े बारह हज़ार से पंद्रह हज़ार के अप्रॉक्स पर मंथ। एंड आपका जो हॉस्टल का चार्ज होता है वह भी मिलता है। एंड अगर आप इंडिया में इंटरेस्टेड नहीं है पढ़ाई करने के लिए तो आपको एक और ऑफर मिलता है कि आप अदर कंट्रीज़ में जाकर भी पढ़ाई कर सकते हैं। अगर आप GATE exam क्वालिफाई कर देते हैं तो आप सिंगापुर एंड जर्मनी जैसे देश में जाकर आप किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर अपना रजिस्ट्रेशन कराने के बाद अपने GATE exam का स्कोर कार्ड वहाँ पर जमा करिए एंड आपको ईजिली वहाँ पर एडमिशन मिल जाएगा। अब आप लोगों के दिमाग में एक चीज़ आ रही होगी कि हमने GATE exam क्वालिफाई कर दिया, हमको पढ़ाई नहीं करनी है, हमको सिर्फ जॉब करनी है। तो आपको जॉब का भी ऑफर मिलता है अगर आप GATE exam क्वालिफाई कर देते हैं। इंडिया के अंदर जो हमारी पीएसयू कंपनीज होती हैं, यानी जिन कंपनीज के अंदर हमारा 50% शेयर गवर्नमेंट का होता है एंड 50% प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस का होता है, तो ऐसी कंपनीज के अंदर आपको वर्क करने का मौका मिलेगा। एंड वहाँ पर सबसे अच्छी बात होती है, एक तो आपको स्टेबिलिटी मिलती है एंड आपकी परमानेंट जॉब होती है। तो मैं कुछ पीएसयू कंपनी के नाम बताने वाला हूँ, जैसे एनटीपीसी हो गया जहाँ पर हमारा बिजली का प्रोडक्शन होता है, एंड जो भी ऑयल कंपनीज होती हैं, तो इनके अंदर आपको वर्क करने का मौका मिलेगा। एंड वहाँ पर सबसे अच्छी बात है, अगर आप GATE exam क्वालिफाई करके जाते हैं तो आपकी जो स्टार्टिंग सैलरी होती है वो फिफ्टी थाउजेंड से प्लस होती है। एंड जैसे जैसे आपको एक्सपीरियंस होता जाएगा आपकी सैलरी वन लाख प्लस हो जाएगी। तो ये कुछ बातें थी हमारे GATE exam के बारे में। आई होप कि आप लोगों को सभी चीज़ें समझ आई होंगी। एंड इस चैनल पर GATE exam की सीरीज स्टार्ट होने वाली है जिसके अंदर आप GATE exam की प्रिपरेशन कर सकते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आप भी प्रिपरेशन करना चाहते हैं GATE exam की तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड डेली बेसिस पर आपको वीडियोस मिलेंगे, तो आप यहाँ से प्रिपरेशन कर सकते हैं।